तो हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे, बहुत अच्छे होंगे। मैं आलोक और आज मैं आपको यहाँ बताने आया हूँ प्लास्टिक्स के बारे में। पिछले video में हमने डिस्कस किया था Synthetic Fibres के बारे में, इस video में डिस्कस करेंगे प्लास्टिक्स के बारे में। और यदि पिछले video का लिंक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप ले लीजिए। तो चलिए आज जानते हैं प्लास्टिक्स के बारे में सब कुछ जितना भी है। आज हम पढ़ने वाले हैं प्लास्टिक्स के बारे में। पहले मैंने इससे पहले वाला जो video आया था उसको आपने देखा ही था, जिसमें मैंने बताया था आपको Synthetic Fibres के बारे में, और उसी chapter का ये दूसरा पार्ट है जिसमें कि हम पढ़ेंगे प्लास्टिक्स के बारे में। तो Synthetic Fibres and plastic जो chapter का नाम था, उनमें मैंने आपको Synthetic Fibres के बारे में लगभग में लगभग में क्या, मैंने तो हर चीज़ बता दी थी Synthetic Fibre के बारे में। ऊपर जो ये chapter आपको दिख रहा है Synthetic Fibres and plastics, तो इसका मैंने जो भी चीज़ मुझे लगा था कि ज़रूरी है आपके लिए, वो सब सारी चीज़ Synthetic Fibres में हमने बता दिया था आपको। तो आज पढ़ने वाले हैं हम प्लास्टिक्स के बारे में। तो प्लास्टिक्स देखिए, अभी के समय में यदि हम कुछ भी काम करते हैं, कुछ भी देखने जाते हैं, कुछ भी सामान हम खरीदते हैं, तो हमेशा चाहते हैं कि वो प्लास्टिक्स, प्लास्टिक्स की बनी हुई हो, क्योंकि plastic की जो सामान होती है वो हल्का होता है और यूज करने में बहुत ज़्यादा आसानी होता है, उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में भी आसानी होती है। हमें हमेशा जो बैग्स लेते हैं वो भी चाहते हैं कि प्लास-, plastic का हो। अभी जो plastic गवर्नमेंट थोड़ी, अ, थोड़ी सी क-, मतलब उस पर कार्रवाई की है, बंद की है, तो फिर भी जो झोला आता है अभी उसको हम यूज बहुत ही कम करते हैं। ज़्यादा यूज किसका करते हैं? पॉलीथीन की, जो कि plastic से होती है, क्योंकि वो हल्का होती है और उसमें, अ, जो है आसानी होती है कोई भी चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में। तो मेनली plastic जो होती है वो भी बनी होती है पेट्रोकेमिकल से। अब plastic जो है मेनली जो उसका सबसे स्मॉल पार्ट होता है, जो बेसिक यूनिट होता है plastic का, जो बनना शुरू होती है तो वही मोनोमर से शुरू होती है, बाद में उसको पॉलीमर बना करके एक साइज़ दिया जाता है, चाहे वो पॉलीथीन की साइज़ हो चाहे जो भी चीज़ हो। जैसे कि आपने Synthetic Fibre में पढ़ा था कि different types of Synthetic Fibre थे, नायलॉन, रेयान, एक्राइलिक और पॉलिस्टर, इस तरीके से या, और उनसे जो है अलग-अलग कपड़े बनते थे। तो उसी तरीके से यहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ plastic हैं और उसी डिफरेंट टाइप ऑफ plastic से अलग-अलग चीज़ें तैयार होती हैं। जैसे कि पॉलीथीन है, जैसे कि पॉलीथीन से क्या-क्या बनते हैं, तो पैकिंग बैग्स बनता है, टॉयज़ बनता है, बकेट्स बनता है। उसके बाद जो है एक टाइप है plastic का पीवीसी, जिससे जो है जूतों का सोल्स बनता है, या फिर कोई भी चीज़ का सोल्स, या फिर जो ड्रेनेज पाइप होती है वो, या फिर जो आपका वायरिंग वाला पाइप होता है घर में, वो उस पर देखिएगा आप लिखा रहता है पीवीसी पाइप, तो वो plastic से ही बनी हुई होती है। उसके बाद जो है मील मैन जो है, मील मैन जैसे कि आप खाने के लिए जो बर्तन यूज करते हैं जो कि प्लास्टिक्स का होता है, उसको भी हम कहते हैं plastic से बनी होती है। इसके बाद जो, जो बेकलाइट होती है, बेकलाइट भी plastic का टाइप है। इसे क्या होता है, इलेक्ट्रिक जो स्विच होती है या इलेक्ट्रिक बोर्ड होती है वो सब बनी बनी होती है। तो मेनली जो plastic के टाइप हैं वो ये हैं पॉलीथीन, पीवीसी, मिलमाइन और ये बेकलाइट। ये सब जो है plastic के टाइप है और इन सब इन सब टाइपों में से जो प्लास्टिक्स हैं इन सबसे अलग अलग चीज़ें, अलग अलग प्रोडक्ट तैयार की जाती हैं। अब यहाँ पे है टाइप्स ऑफ plastic. तो टाइप्स ऑफ प्लास्टिक्स में मेनली हमें पढ़ना है दो टाइप के plastic होते हैं, कौन कौन सा, Thermoplastic और thermosetting plastic. अब इसके बारे में हम पढ़ते हैं। आपने जब बिस्किट खरीदा होगा या फिर कोई सीरियल्स खरीदते होंगे दुकान में, तो वहाँ पे आपने देखा होगा उसकी जो पैकेज होती है, जो पैकेज होती है उस बिस्किट की, बिस्किट की जो पैक्स होती है उस पर आपने देखा होगा वो सील रहता है, मतलब पैक रहता है। तो आपने कभी सोचा है कि वो जो है पैक कैसे होता है, उसको कैसे पैक किया जाता है? जैसे कि आपने इससे और भी एग्जांपल्स मैं आपको दूं तो आपने देखा होगा कि लेमिनेशन आप करवाते हैं कहीं भी चीज़ पे, या फिर आधार कार्ड पे या फिर पैन कार्ड पे, तो वहाँ पे लेमिनेशन करने पे कैसे क्या होता है, तो जो पेपर होती है या फिर जो plastic होती है उसको हीट किया जाता है, और हीट करने के बाद क्या किया जाता है, हीट करने पे वो क्या होता है, मेल्ट हो जाता है, और मेल्ट करने से मतलब पिघल जाता है, और पिघलने के बाद क्या हो जाता है, दोनों को एक दूसरे से इस तरीके से अटैच कर देते हैं, तो क्या होता है, दोनों फ्यूज हो जाता है, दोनों ज्वाइंट हो जाता है। तो जो plastic को आप करके या फिर कोई और कंडीशन अप्लाई करके एक शेप से दूसरे शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर एक जो शेप है उसका उसमें कुछ चेंजेस ला सकते हैं, तो उसको कहते हैं Thermoplastic. जैसे कि आपने देखा होगा, मतलब इसका सीधा सा आप डेफिनेशन ये बोल सकते हैं, the plastic which can soft on heating and be remoulded in other shape are called thermoplastic. Remoulded का मतलब होता है उसको चेंज करना, अपने उसको बदलना, दूसरे शेप में डालना। तो जब हम एक plastic को हीट करते हैं, हीट करने पर वो सॉफ्ट हो जाता है, और सॉफ्ट होने के बाद उसको हम दूसरे शेप में डाल देते हैं, तो उसी को कहते हैं थर्मोप्लास्टिक्स। उस प्लास्टिक्स को कहते हैं थर्मोप्लास्टिक्स। उसके बाद Thermoplastic के कुछ एग्जाम्पल है, जैसे कि पॉलीथीन हो गई या फिर नाइलॉन, पॉलिस्टर, रबर, ये सब जो है थर्मोप्लास्टिक्स के एग्जाम्पल हैं। जी हाँ, Synthetic Fibre में मैंने मैं भी आपने पॉलिस्टर और रबर, रबर का नहीं, पॉलिस्टर नाइलॉन का नाम सुना होगा, और यहाँ पे plastic में भी पॉलिस्टर और नाइलॉन होते हैं उनके टाइप। तो ये सब जो है थर्मोप्लास्टिक्स के टाइप हैं, जिनको आप गर्म करके या अलग कंडीशन अप्लाई करके एक शेप से दूसरे शेप में आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि इनकी जो स्ट्रक्चर है कुछ इस तरीके की होती है, सीधा होती है। इसको आप यदि थोड़ा सा गर्म करेंगे तो इस तरीके से लूज हो जाती है, या फिर इस तरीके से जिधर आप चाहें उधर इसको घुमा सकते हैं, लूज कर सकते हैं, क्योंकि ये फ्लेक्सिबल होती है। इसका स्ट्रक्चर ही फ्लेक्सिबिलिटी फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। Thermoplastic जो है वो मेनली जो यूज होता है वो होता है इंसुलेटर इलेक्ट्रिक केबल्स के लिए, या फिर प्लास्टिक्स बैग में, रेनकोट्स में, उसके बाद जो है ब्रिस्टल्स जो टूथपेस्ट की होती है उसमें, मतलब जो टूथब्रश जो होती है उसका जो साइड वाला जिसके हम पकड़ करके ब्रश करते हैं उसको उसको यूज उसको बनाने के लिए जो है Thermoplastic का यूज होता है, क्योंकि अब वो लचीला रहता है। उसके बाद जो है मेनली और भी चीज़ें इसका यूज़ होता है, plastic कंटेनर बनती है, टॉयज़ बनती है, चेयर्स बनती है, क्योंकि टॉयज़ में तो आपको पता ही है कि एक शेप से दूसरे शेप में चेंज करना पड़ता है, तब ना वो प्लास्टिक्स का कोई भी टॉयज़ बनेगा, कोई भी शेप उसको हम दे पाएंगे, उसको यूज करने के लिए Thermoplastic का ही यूज किया जाता है। अब है यहाँ पे thermosetting plastic, दूसरा टाइप। Thermosetting plastic क्या होता है? एक ऐसा plastic जिसको गर्म करने पे वो सॉफ्ट ना हो, टूट जाए। ज़्यादा से ज़्यादा आप उसको ज़्यादा गर्म करेंगे तो वो टूट जाएगा, लेकिन सॉफ्ट नहीं होगा, तो उसको हम कहते हैं thermosetting plastic या फिर थर्मोसेट्स। ठीक है, उस, उस थर्मोसेट से क्या बनता है या फिर thermosetting plastics की कौन-कौन सी प्रोडक्ट होती है, तो मील माइन, जैसे कि आपने जो खाने के जो प्लेट होती है, जो, जो कि प्लास्टिक्स के बने होते हैं, उसको आप ठीक से यदि गर्म करेंगे तो वो सॉफ्ट नहीं होगा, ज़्यादा गर्म करेंगे तो टूट जाएगी, लेकिन सॉफ्ट नहीं होगी। उसके बाद बेकलाइट, बेकलाइट जो है इसका मतलब होता है वो जो बोर्ड की जो बोर्ड जो बनी होती है, बोर्ड की जो स्विचेस जो बनी होती है वो होती है बेकलाइट, जो कि thermosetting plastic है। उसको भी आप गर्म करेंगे तो ज़्यादा पिघला करके आप उसको दूसरे शेप में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, वो ख़राब हो जाएगी, वो टूट जाएगी। तो ऐसा प्लास्टिक्स जिसको हम गर्म करने पे, हीट करने पे वो सॉफ्ट ना हो या उसको हम दूसरे शेप में ना कन्वर्ट कर सके, तो वही होता है thermosetting plastic. उसके बाद जो उसका जो स्ट्रक्चर है वो देखिए, यहाँ पे देखिए जो उसका थर्मो से, अ, plastic का जो स्ट्रक्चर था वो कुछ इस तरीके का था, लेकिन यहाँ पर जो thermosetting plastic का स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरीके का है। देखिए यहाँ पे डबल डबल यहाँ पे नेटवर्क है, इसी वजह से जो है ये जो है दूसरी शेप में कन्वर्ट नहीं हो पाती है। अब यहाँ पे है प्रॉपर्टीज ऑफ प्लास्टिक्स। अब प्लास्टिक्स के कुछ प्रॉपर्टीज है उसको हम जानते हैं। तो plastic के प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टीज को हम जानते हैं और इसी समय पता चलेगा कि plastic जो है पॉपुलर क्यों है एज कंपेयर टू मेटल्स। तो देखिए plastic जो है सबसे पहला प्रॉपर्टीज हम पढ़ते हैं। Plastic जो है वो लाइटर देन मेटल्स होता है, मेटल्स से plastic हल्का होता है। आप एक plastic का बोतल लीजिए और एक जो है मेटल का बोतल लीजिए, तो उस दोनों को यदि आप कंपेयर करेंगे तो plastic का बोतल जो होगा वो लाइटर होगा as compare bottles of metals. Metals की बोतल से plastic का बोतल हल्का होगा। तो हमेशा लोग जो है हल्के बोतल्स की, अ, यूज करते हैं क्योंकि उसको कैरी करने में भी आसानी होती है। दूसरा प्रॉपर्टीज है जो plastic है वो पानी में डिजॉल्व नहीं होता है एज कंपेयर टू मेटल्स जो है वो हो जाती है। इसीलिए जो प्लास्टिक्स की जो प्लास्टिक्स जो है उससे बना होता है buckets, glasses and other container जो है बना होता है, क्योंकि वो पानी में डिजॉल्व नहीं होता है। उसके बाद जो अगला पॉइंट है वो है plastic जो है रिएक्ट नहीं करता है वो एयर के साथ या फिर ऑक्सीजन के साथ या फिर मॉइस्चर के साथ, क्योंकि क्या होता है, यदि आप मेटल्स को देखो तो उनको आप यदि बाहर में छोड़ दोगे तो एयर के साथ, ऑक्सीजन के साथ कांटेक्ट में आने से उन पे क्या होगा, कोरोड हो जाएगा, उन पे जंग लग जाती है और वो ख़राब हो सकती है। इसीलिए प्लास्टिक्स में रखेंगे तो वो जो है प्लास्टिक्स जो है रिएक्ट नहीं करता है, प्लास्टिक्स में जंग नहीं लगती है। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो है प्लास्टिक जो है वो बैड कंडक्टर ऑफ हीट होता है, लेकिन जो है मेटल्स होती है वो good conductor of heat and electricity होती है। तो इसीलिए जो है प्लास्टिक इंसुलेटर भी है, इसीलिए प्लास्टिक का यूज़ हम करते हैं। जैसे कि आप देखने देखे होंगे कि इलेक्ट्रिक के जो वायर होते हैं उनके ऊपर भी प्लास्टिक्स का ही कवर रहता है, ताकि जो इलेक्ट्रिसिटी है वो हमें कंडक्ट ना हो, हम हमें करंट ना लगे। उसके बाद क्या है, नेक्स्ट पॉइंट है कि प्लास्टिक जो है वो ड्यूरेबल होता है, लंबे समय तक चल सकता है, स्ट्रांग भी होता है और लचीलापन भी उसमें होता है, ताकि उसको उसको हम ज़्यादा भी यूज करें तो उसको ब्रेक ना हो। ठीक है, तो यही सब कुछ प्रॉपर्टीज थी प्लास्टिक्स की। अब तक तो हमने देखा कि प्लास्टिक्स के एडवांटेजेस के क्या है, प्लास्टिक्स हमारे लिए मददगार कैसे है, प्लास्टिक्स का हम यूज कैसे करते हैं। अब देखेंगे कि प्लास्टिक हमारे लिए ख़तरनाक कैसे है, हमारे लिए वो डिसएडवांटेज क्या है प्लास्टिक की, तो हमारे लिए वो हार्मफुल कैसे हो सकता है, तो अब वो देखते हैं। तो देखिए प्लास्टिक जो है उसका हार्मफुल सबसे बड़ी प्लास्टिक की जो खराबी है वो है कि वो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, वो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, इसीलिए क्या होता है वो मिट्टी में नहीं मिल पाता है, वो डिग्रेड डिकम्पोज नहीं हो पाता है। इसके वजह से जहाँ भी उनको फेंकोगे आप वहाँ पे कचरा जम जाएंगी, वहाँ पे गंदगी फैल जाएंगी, तो वो हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, हमारे लिए वो ख़तरनाक ही है और इसीलिए हमें प्लास्टिक्स का यूज कम करना चाहिए। ठीक है, प्लास्टिक्स को आप जब आप रोड पे जाओ, थोड़े से बड़े शहर में चले जाओ, तो वहाँ देखोगे प्लास्टिक्स का बड़े बड़े जमावड़ा होते हैं, उनको फेंकने वाला कोई नहीं होता है, क्योंकि उनको जहाँ पे भी वो फेंकेगा वहाँ पे जमेगा ही। आप जहाँ भी उनको जाके फेंको वो वहाँ पे कचरा जमा ही रहेगा, वो डिग्रेड नहीं होगा, डिकम्पोज नहीं होगा। तो अब क्या होता है, अब देखो अब के समय में जो है प्लास्टिक्स का यूज बहुत ज़्यादा होने लगा है और इसीलिए प्लास्टिक्स जो है हमेशा आप स्ट्रीट पे देखोगे, रोड पे या फिर साइड में, रोड के साइड में देखो तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्लास्टिक्स का जमावड़ा होती है, क्योंकि वो डिकम्पोज नहीं हो पाता है, क्योंकि डिकम्पोज नहीं हो पाती है। और जो है मेनली बहुत सारे तरीके का प्लास्टिक होता है हमारे पास। क्या होता है, इलेक्ट्रिक जो स्विचेस ख़राब हो जाती है उनको भी हम फेंकते हैं। उसके बाद क्या होता है, प्लास्टिक्स जो पॉलीथीन होती है या फिर बैग्स होती है, यहाँ पे आप देखो कितना बड़ा जो ये जमावड़ा लगा हुआ है, ये प्लास्टिक्स की है और ये कभी ख़त्म नहीं होने वाले। यहाँ पे और भी डलेगा और धीरे धीरे ये अपना रूप जो है विशाल करेगा, थोड़ा थोड़ा बड़ा हो गया, धीरे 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 बहुत बड़ी हो जाएगी, क्योंकि ये जो है ख़त्म नहीं होगी कभी, ये डिकम्पोज नहीं होगी। तो वहाँ पे जो है ये खराबी ही करेगा। उसके बाद जो है जो गाय भैंस होती है या फिर जो और भी जो जानवर होते हैं जो घूम रहे होते हैं खुले में, वो भी प्लास्टिक्स खाती हैं, उनके लिए भी खतरनाक होता है वो। या फिर आप नदी में देखो, समुद्र में जो प्लास्टिक्स फेंक देते हैं हम लोग समुद्र के साइड में, वो क्या होता है, कोस्टल एरियाज में जो लोग प्लास्टिक्स फेंकते हैं वो सारा समुद्र में चली जाती है। और मगरमच्छ में या फिर जो वेल होती है या फिर जो शार्क है, उनके पेट में से जो मरती है शार्क, उसको यदि वैज्ञानिक देखते हैं ठीक से, साइंटिस्ट उसमें सही से देखते हैं कि उनमें क्या क्या प्रॉब्लम्स थी, तो कब क्या बोले मैं आपको, कितने मतलब अ, उनके शरीर में आधा जो होती है ना भाग, वो plastic से ही भरी हुई होती है, पॉलीथीन से भरी होती है। बहुत सारा मछली के क्या होता है कि मुंह में पन्नी फंस जाती है, plastic फंस जाती है, उसके वजह से उनका मौत हो जाती है। तो हम देखते हैं कितना मतलब हम लोग बर्बाद कर रहे हैं अपने इन्वायरमेंट को, अपने जो नेचुरल जो सीन है हमारा, जो नेचुरल जो भी है उनको हम बर्बाद कर रहे हैं plastic से। उसके बाद जो है अब हम देखते हैं कि हम कैसे plastic से बच सकते हैं, मतलब कौन सा ऐसा मेजर्स अपनाएं जिनसे हम plastic की जो ये पॉल्यूशन है, बर्बादी है, उनसे हम बच सकते हैं। तो देखिए क्या है, पिछले दस सालों में यहाँ पे बहुत सारा रिसाइकलिंग जो है शुरू हो गई है हमारे कंट्री में। जो पेपर की मतलब देखो, अब यहाँ पे यदि हम प्लास्टिक्स को कम करना चाहें तो प्लास्टिक्स को कम करने के लिए हमारे पास कुछ उपाय हैं, जैसे कि रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल। ये आपने तीन और जो चीज़ें हैं इनको अप्लाई करेंगे तीन स्टेप तो कम कर सकते हैं। रीयूज का मतलब हुआ एक plastic को हम दूसरे बार में यूज करें उसको कहते हैं रीयूज। मान लीजिए आपने दुकान से एक पॉलीथीन में लाया दाल, अब दूसरा आपको कुछ लाना है तो वही पॉलीथीन यदि आप लेकर के जाएंगे, फिर मतलब दाल को आप रख लीजिए, उसके बाद फिर वही पॉलीथीन लेकर के जाएंगे, दूसरे चीज़ लेंगे उसी उसी पॉलीथीन में, तो उसको हम कहते हैं रीयूज। और यही हमें करना भी चाहिए। उसके बाद रिड्यूस मतलब होता है उसका यूज जो है हम उसको कम कर दें। और रिसाइकल का मतलब होता है यदि plastic का बोतल आप यूज कर लिए, आपने कोका कोला पिया और कोका कोला पीने के बाद आपके पास जो बोतल बच गई उसको आप बेच दो, मतलब बिकता है बोतल, उसको आपसे कुछ रुपये भी मिल जाएंगे, दो तीन रुपये मिलते हैं एक plastic के बोतल से, और बहुत सारे आपके पास होंगे तो कुछ ज़्यादा भी पैसे मिल जाएंगे। तो plastic के वेस्ट को आप जमा करो, उसके बाद जो खरीदने वाले आते हैं plastic उनके हाथों बेच दो, उससे क्या होगा आपके पास कुछ इकोनॉमी भी आपका आ जाएगा आपके पास। उसके बाद क्या होगा तो कंट्री के जो पॉल्यूशन है उसको भी आप कम कर सकते हो, plastic पॉल्यूशन को भी कम कर सकते हो। तो इस तरीके से आप बच सकते हो। उसके बाद जो है, लेकिन लोग ऐसा नहीं करते, सोचते हैं कौन इतना जमा करके रखेगा, फेंक देते हैं लोग, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। यदि हम उसको रखते हैं ठीक से तो उससे हम कम कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे पॉइंट है बायोडिग्रेडेबल plastic. एक plastic ऐसा भी है जो कि बायोडिग्रेडेबल होता है, यदि आप उसको यूज करो और फेंक दो तो क्या होता है, डिकम्पोज होता है मिट्टी में, जैसे कि अदर चीज़ें जो नेचुरल चीज़ें डिकम्पोज होती है उसी तरीके से plastic भी डिकम्पोज हो जाता है। लेकिन वो plastic जो है महंगी है, वो plastic हम लोग यूज नहीं कर सकते हैं। ये वाली plastic है बहुत ज़्यादा महंगी होती है, वो पी एच बी वी इसका नाम है, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है और जो लार्ज अमाउंट में इसका सेल नहीं हो पाता है, क्योंकि लोग उतने, हम लोग हम लोग का इकोनॉमी उतना ग्रो नहीं है जो हम लोग इतने महंगे प्लास्टिक्स यूज करें।
उसके बाद गवर्नमेंट भी बहुत सारा एक्शन प्लान लेती है, बहुत सारा चीज़ें शुरू करती हैं प्लास्टिक्स को बंद करने के लिए, लेकिन गवर्नमेंट भी उस पर ठीक से काम नहीं करती है, इसीलिए ये सब चीज़ भी बंद नहीं हो पाता है। जैसे कि अभी कुछ दिन शुरू हुआ था कि प्लास्टिक्स को नहीं यूज़ करना है, अभी भी हम देख रहे हैं कुछ दिन, एक महीना नहीं यूज हुआ ठीक से, उसके बाद फिर से लोग यूज कर ही रहे हैं। तो ये भी जो गवर्नमेंट भी है वो ठीक से काम नहीं कर रही है इन सब चीज़ों पर। जो हमारे जो पुलिस फोर्स है वो भी ठीक से उतना ध्यान नहीं देते हैं। तो यही कुछ कमजोरियां हैं हमारे कंट्री के, जिसके वजह से हम लोग बर्बाद हो रहे हैं। हमारे कंट्री का जो नेचुरल ब्यूटी है वो भी बर्बाद हो रही है। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि देखो कुछ ग-, कुछ ग-, जो कर, मतलब स्टेट्स हैं उनकी जो गवर्नमेंट है वो ली है थोड़ा सा, अ, स्टेप्स, जैसे कि लद्दाख, मसूरी, नैनीताल, सिक्किम, ये सब घूमने वाले जगह है। यहाँ पे आप जाओगे तो यहाँ पे प्लास्टिक्स नहीं फेंक पाओगे, यहाँ पर फेंकने पे आपको फाइन लग सकते हैं, आपको पनिशमेंट मिल सकती है। उसके बाद जो है अगला पॉइंट है हाउ कैन वी कंट्रीब्यूट. तो ये, ये अगला पॉइंट जो है हम अगले पार्ट में देखेंगे। और इसके साथ मैंने आपको सिंथेटिक अब जो फाइबर्स थी, जो नायलॉन plastic, नायलॉन फाइबर्स थी या फिर जो पॉलिस्टर थी, इन सब चीज़ों की डिसएडवांटेज आपको मैं नहीं बताया था पिछले video में। तो अगला जो video आएगा उसमें आपको ये पॉइंट भी क्लियर करूंगा और जो Synthetic Fibres की डिसएडवांटेज है वो भी क्लियर करूंगा। और कुछ चीज़ें जो साइंटिस्ट हैं, जैसे कि plastic कब पहले बना, किसने बनाया, तो इन सब चीज़ों के बारे में भी अगले video में हम चर्चा करेंगे, अगले video में जानेंगे। तो इस video में आपको कोई भी क्वेश्चंस आपके मन में रहा हो तो फटाफट से जो है comment सेक्शन में उसको लिख दीजिए ताकि आपको मैं क्लियर कर सकूं। और ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं मेरा तो उसके लिए भी आप comment में लिखिए, मैं आपको ग्रुप ज्वाइन करवा दूंगा। वहाँ पे आपको अच्छे से बहुत सारे बच्चे होते हैं, वहाँ पे आपका कंपटीशन भी अच्छा होगा, आप अच्छे से पढ़ भी पाओगे। तो ये video अच्छा लगा हो तो आप फटाफट से लाइक comment एंड शेयर भी जरूर करिएगा और हमारे channel को subscribe कर लीजिए ताकि अगला video आप अच्छे से देख पाए, अगले video के साथ आप एंजॉय कर पाएँ। और subscribe करने के बाद बेल आइकन को दबा के वहाँ पर ऑल वाली ऑप्शन होती है उनको आप सिलेक्ट कर लीजिए ताकि लेटेस्ट video की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच पाए। Thank you, good bye, take care friends.